साक्षात्कार जीव को होता है या आत्मा को? साक्षात्कार आत्मा को होता है, लेकिन आत्मा को जो साक्षात्कार होता है उसका अनुभव जीव को भी प्राप्त हो जाता है, दोनों को होता है। क्योंकि जीव अंगना भाव ले चुका है, वह भी अपने को आत्मा ही मान रहा है, तभी तो Prem है। और आत्मा से रहित जीव को किस प्रकार साक्षात्कार होगा? देखिए, सम्राट की महारानी अकेले तो जाएगी नहीं, अब उसकी दासी साथ में रहेगी। सम्राट के पास सिंहासन पर बैठना है, महारानी जाएगी, सम्राट के पास बैठी रहेगी, दासी नहीं बैठ सकती। लेकिन दासी एक सहेली की भी भूमिका निभा रही है। सम्राट की पत्नी जब वहां से सिंहासन से उठ करके अपने महल में जाएगी तो दासी को बता देगी कि आज सम्राट ने मेरे से ये ये बातें की हैं। इसी तरह से जीव आत्मा को प्रीतम के दीदार में पहली भूमिका निभाएगा, चितवनी वो करेगा, अपने जीव भाव को अंगना भाव में परिवर्तित करके कष्ट वो झेलेगा, क्योंकि चितवनी में बैठने पर कष्ट तो होगा। मन को जीतो, इंद्रियों को जीतो, आसन लगा करके बैठो, गर्मी में बैठो, जाड़े में बैठो, ये कष्ट जीव बेचारा भोग रहा है। इस त्याग के बदले उसको ये सौभाग्य प्राप्त होता है कि आत्मा का को जब प्रीतम का दीदार हो तो जीव को भी कुछ अंश प्राप्त हो, और वो इतना थोड़ा सा पाकर के इतना पागल हो जाता है कि लगता है कि ब्रह्मांड की सबसे बड़ी संपदा मुझे मिल गई है। आत्मा तो झेल लगती है, जीव से नहीं झेला जाता। इसलिए जो झलक आत्मा राज्य के दीदार करके उनमें डूब जाती है और जीव एक हल्की सी झलक पाकर के बेसुध हो जाता है, उसको लगता है कि मैं कैसे इसको संभाल लूं, इस आनंद को। ये भेद हो नहीं पाता आत्मा और जीव के दर्शन का, केवल भुक्त भोगी ही जान सकता है। प्रश्न है, आत्मा से रहित जीव को किस प्रकार साक्षात्कार होगा? सागर ग्रंथ में यह बात दर्शाई गई है, जो कोई हक के हुक्म का ताए इलम करे जो बेशक। अपने वाणी का अध्ययन किया और संशय रहित हो गए कि नहीं, कुछ भी हो जाए राज्य के अतिरिक्त हमें किसी की भक्ति नहीं करनी है। अटूट विश्वास आपने ले लिया और राज्य के लिए अटूट Prem भी ले लिया। देखिए, मीरा भी तो जीव थी, मीरा को कितना अटूट विश्वास है, रसखान को है।
ये कृष्ण के प्रेम में दीवाने हैं, कई कई दिन भूखे हैं रसखान, कोई चिंता नहीं। और अपने सुंदर साथ को दोपहर को भोजन मिलता है, बारह एक बजे भोजन करते हैं, तीन बजे तुरंत चाय चाहिए, नहीं तो मंच सुना रहेगा। अब सोचिए सुंदर साथ कहाँ खड़ा है। जब शिविर लगाया जाता है चितवनी का तो कितने सुंदर साथ कहते हैं क्या घास पात खाना पड़ता है, चाय नहीं मिलती, चाय भी कड़क चाय, उसके बिना पागल होते हैं। जैसे मछली तड़पती है पानी के बिना, जिनको कड़क चाय की आदत होती है उसके बिना तड़प रहते हैं। सब कुछ छोड़ सकते हैं लेकिन ये छूटना नहीं। रसखान को तीन दिन तक भोजन नहीं मिला है, वृंदावन की गलियों में पागल होकर घूम रहे हैं, न धूप का भय न भूख की चिंता, केवल कृष्ण चाहिए। तो ऐसे जीवों को क्यों नहीं मिलेंगे राज्य? जो कोई हक के हुक्म का तय इलम करे जो बेशक, लेवे अपनी मेहर में तो नेक दीदार कबो हक। यदि अटूट ईमान और प्रेम आ जाए तो कभी भी राज्य की हल्की झलक उसको अवश्य मिल जाएगी। पर ना दीदार का वो निस्बत का, ना काहू को एक नियामत। श्यामा जी का रूप नहीं दिखेगा, सखियों का रूप नहीं दिखेगा। हाँ, पच्चीस पक्षों का रूप जीव देख सकता है, राज्य की शोभा को जीव वैसे ही देख सकता है जैसे आत्मा देखती है। लेकिन उसको चितवनी के मार्ग पर चलना पड़ेगा, ब्रह्मसृष्टियों वाला मार्ग अपनाना पड़ेगा, शरीयत छोड़नी पड़ेगी। आज जीव सृष्टि का राज्य है, इसलिए चितवनी का प्रचार नहीं हो पा रहा है। जीव सृष्टि शरीयत को छोड़कर आगे बढ़ना ही नहीं चाहती। हाँ, यदि उसको अच्छा संग मिले, ब्रह्म सृष्टि का संग मिले, तो जैसे एक भृंगी कीट जो है अपनी योनि को रूपांतरित करके तितली बन जाता है, उसी तरह से संगति से, ब्रह्म सृष्टि की संगति से, ज्ञान की संगति से, प्रेम का प्रकाश पाकर जीव भी ब्रह्म सृष्टि जैसी रहनी अपनाकर राज्य का और परम धाम का दर्शन कर सकता है। आवश्यकता है कि इस समय यह न सोचा जाए कि कौन जीव है कौन ब्रह्म सृष्टि। सबको ब्रह्म सृष्टि के भाव से परम धाम का ज्ञान दीजिए, सबको राज्य के प्रेम का मार्ग दर्शाइए और चितवनी के मार्ग पर प्रेरित कीजिए। ये निबेरा करना कौन ब्रह्म सृष्टि है कौन जीव है आपका विषय नहीं है। आपका कर्तव्य है कि सबको बताइए कि तुम परम धाम की आत्मा हो और तुम्हें धनी की शोभा को बसाना है। कोरा से कोरा जीव भी यदि चितवनी कर लेगा तो सत्स्वरूप की बहिश्त में जाने से उसको कोई नहीं रोक सकता। ब्रह्म सृष्टि का जीव जहां जाएगा, कोरा से कोरा जीव भी चितवनी के बल पर चला जाएगा। लेकिन दुख इस बात का है कि हमारा समाज का एक वर्ग चितवनी के विरोध में खड़ा हो रहा है।
कई जगह चितवनी पर रोक लगाई जा चुकी है कि चितवनी करने की कोई आवश्यकता नहीं। चितवनी हो भी कहाँ रही है? केवल सरसावा आने वाले सुंदर साथ चितवनी के बारे में जानते हैं। रतनपुरी में चितवनी में बहुत कम लोग बैठते हैं, पच्चीस तीस बैठते हैं। वो भी जो चितवनी होती है उसमें बौद्धिक प्रवृत्ति ही ज्यादा दिखती है, Prem का मार्ग नहीं दिखता है। शेष सारा समाज कर्मकांड की दीवारों से अपने सिर में घाव कर रहा है। जैसे अभी सुनने में आया है, बात कितनी सच्ची है मैं अभी स्पष्ट नहीं कर सकता, कि कुछ वर्षों के पश्चात अहमदाबाद में ऐसा कार्यक्रम होना है जिसमें सोलह हजार पाठ रखे जाने हैं, सोलह लाख मेहर सागर के पाठ होंगे और सोलह करोड़ तारतम का पाठ जप मंत्र जप होगा। सोलह करोड़ मंत्र के जप करने में हजारों लोगों की आवश्यकता है, उससे मिलेगा क्या? सोलह करोड़ बार तारतम महामंत्र का पाठ करेंगे, उतने समय में सबको चितवनी के मार्ग पर लगा दिया जाता तो आत्मा को कुछ मिलता। लेकिन वही कर्मकांड, वही पाठ पूजा आरती, इसी में सारे समाज को डुबोया जा रहा है। चितवनी क्या है? हम अपनी आत्मा के धाम हृदय में युगल स्वरूप की छवि को क्यों ना देखें? करना क्या है और इसमें खर्च कितने होंगे? करोड़ों रुपए पानी की तरह बहाए जाएंगे, आमदनी भी होगी, बहाए भी जाएंगे। और सबको ये बताया जाएगा कि देखो राज्य पर ईमान रखो, पाठ सोलह हजार पूरे करने हैं। कुछ लोग जल्दी से पन्ने पलटेंगे, पता नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि सोलह करोड़ तारतम महामंत्र का जप बढ़िया से हो पाएगा। और उनके उनको तो एक चौपाई का जप करना है, छह चौपाइयों का तो जप करना नहीं। जल्दी जल्दी माला पर फेरते जाएंगे, दुनिया में शोर मचेगा कि देखो करोड़ों मंत्र का जप हो रहा है। तत् जप तदर्थ भावनम, अर्थ की भावना से यदि जप हो तो कोई लाभ है। जैसे मैं पेन ड्राइव में पूरा तारतम भर दूं और लाउड स्पीकर पर बजाते रहूं, निज नाम श्री जी साहिब जी अनादि अक्षरातीत, सौ साल तक बजाता रहूं, तो क्या उस माइक की आवाज सुनकर राज्य वहां युगल स्वरूप आ जाएंगे कि माइक जो है मेरा नाम ले रहा है? आपका हृदय सुना है, गले के ऊपर से निज राम श्री जी अनादि अक्षरातीत जप करते जा रहे हैं, क्या मिलना है? एक बार पुकारो, मैं लिखा है तुमको एक बार करूं मैं साथ, दस बार जी जी करूं कर कर तुमको याद। इसी को तो साथ कहते हैं, इसी को Prem लक्षण भक्ति कहते हैं।
सौ बार जप करने की आवश्यकता नहीं है, एक बार मेरे प्राणेश्वर कहकर अपना हृदय देकर पुकारिए। राज्य कहते कि तुम्हारे एक बार पुकारने पर मैं दस बार चीजें करता हूं, लेकिन करोड़ बार माला फेरते रहिए। निज नाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत कहिए या निज नाम श्री जी साहब जी अनादि अक्षरातीत कहिए, निकट न आवे नाथ जी। राज्य कभी नहीं आपके पास आएंगे, राज्य आएंगे केवल Prem से। ये तो जप पूजा पाठ ये प्रवाहियों की है, वैष्णव संप्रदाय की है, उसको देखकर हमने नकल मार ली है कि जैसे वो हैं वैसे हम हैं, और हम कहने लगे कि हम शुद्ध वैष्णव हैं। कंठी क्यों पहनते हैं? पूरी वाणी में कहीं लिखा है कि कंठी पहनिए। सौ माला बाबू गले में द्वादश करो दस बेर, चोलो पीऊ न उल के कहाँ हुई धरे बहु भेष। सब कहते हैं कि हाँ श्री जी ने भी तो तुलसी की कंठी पहनी थी, श्री जी ने तो दाढ़ी नहीं रखी, आप दाढ़ी क्यों रखते हैं? श्री जी ने तो भाई गुदड़ी ओढ़ी, आप अच्छे अच्छे कपड़े क्यों पहनते हैं? आपकी टोपी में तो न जाने क्या क्या जुड़ा रहता है। श्री जी पैदल चले, आप फाइव स्टार होटलों में चल ठहरते हैं। श्री जी कहते हैं कि श्री जी ने चार मालाएं पहनी तो हम भी पहनेंगे। आप ये बताइए, श्री जी बर्तन के रूप में तुम्बा लेते हैं, आप भी लीजिए ना। आपके बर्तन कितने कीमती होते हैं। तो एक बात कि मीठा मीठा गड़प कड़वा कड़वा थू, जो अपने लायक अच्छा लगता है लोग उसको अपना लेते हैं, ये बात नहीं है। परिस्थिति के अनुसार जो श्री जी ने वैरागी भेष धारण किया उसमें कई पंथों की बात थी। जैसे वैष्णव लोग माला पहनते थे, माला पहन ली। सन्यासी लोग सिर मुड़ाते थे, उन्होंने सिर मुड़ा ली। और जो वैरागी लोग नीचे ये आधा पहनते हैं आधा ओढ़ लेते हैं, वैसा उन्होंने कर लिया। हर पंथ की जो जो बातें थी वैरागी वेश धारण करने उन्होंने कर लिया। श्री जी किसी नियम से थोड़े बंधे थे। इसलिए हमें जो है माला पर ध्यान नहीं देना चाहिए। अब तो तुलसी की कंठी की महिमा बताई जाती है। बताइए माला की क्या महिमा है? महिमा तो Tartam-Vani के ज्ञान की है। चितवनी की महिमा कहीं नहीं बताई जाती कि चितवनी करने से आत्मा का क्या कल्याण होगा। यदि एक बात बताइए, आप तुलसी की माला गले में पहन लेते हैं तो कहते हैं कि परम धाम मिल जाएगा। तुलसी का गट्ठर ही सिर पर लाद देंगे तो क्या मिलेगा? ज्यादा मिलना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है। ये जड़ पदार्थ है तुलसी, उसके पहनने से न पहनने से कुछ नहीं मिलता। कहते हैं कि तुलसी सुहाग का चिन्ह है, तो रुद्राक्ष पहन लेंगे तो वो सुहाग का चिन्ह नहीं होगा, माला तो माला है। तुलसी का संबंध वृंदा से जोड़ते हैं। लक्ष्मी जी ने श्राप दिया वृंदा को कि जाओ तुम तुलसी हो जाओ, क्योंकि वृंदा ने विष्णु भगवान को श्राप दे दिया कि तुम पत्थर हो जाओ। लक्ष्मी जी को बुरा लगा कि मेरे पति को इसने पत्थर बना दिया तो मैं भी इसको तुलसी बना दूं और गंदी जगह पर उगने का श्राप दे दूं। विष्णु भगवान ने कहा कि वृंदा तुम चिंता न करो, तुम्हारा पत्ता जब तक मेरे ऊपर भोग में नहीं लगेगा मैं किसी भक्त की पूजा स्वीकार नहीं करूंगा। हम भी तुलसी के गुण गाने लगे हैं। तुलसी का गुण मैं भी गाता हूं कि औषधि की दृष्टि से बहुत अच्छी है, लेकिन ये कहना कि तुलसी हमारे सुहाग की निशानी है बिल्कुल गलत है। हमारे सुहाग की एक निशानी क्या है? इश्क है हमारी निशानी, इश्क बिना मैं भई बिरानी। इश्क नहीं है, Prem नहीं है तो हमारा जीवन वीरान है। और हम ब्रह्म सृष्टि की निशानी क्या है? इश्क और ईमान। तुलसी के कंठे नहीं।